Hello my dear friends, welcome back to my channel Tutor at Your Home. और फ्रेंड्स, हम कर रहे हैं क्लास टेंथ का एमसीक्यू सीरीज़ और आज हम पहुंच गए हैं लेसन नंबर 9 पर, the proposal. सो मुझे बताते हुए बहुत ही अच्छा और बहुत ही खुशी महसूस हो रही है महसूस हो रही है कि क्लास टेंथ का आपने जो 10 मिनट्स वाला जो चैलेंज था ये बहुत अच्छे से लिया। सो, ये चैलेंज आपके लिए था, तो ये चैलेंज मेरे लिए भी था क्योंकि मुझे भी आपके लिए कंटिन्यूसली बैक टू बैक आपके लिए 10 मिनट्स के मैक्सिमम वीडियोस कवर करने थे। So I am very happy, but हम इसको कंटिन्यू रखेंगे एक्सट्रैक्ट के साथ में। बट हाँ, यहाँ लेसन 9 तक हम कर चुके हैं एमसीक्यूज़। देख लेते हैं क्या IMPORTANT MCQS है जल्दी से। सो, पहला क्वेश्चन है the name of Natalia's dog is. Natalia जो थी उसके डॉग का नाम क्या था? तो उसके डॉग का नाम क्या था? उसके डॉग का नाम था Squeezer. Okay, when Lomov arrived Chubukov was surprised by his. देखो जब लोमो घर आता है चुबुको के, uh, तो वो किस बात को लेके सरप्राइज हो जाता है, क्या देख के सरप्राइज हो जाता है? वो क्या देखता है कि लोमो जो है इवनिंग ड्रेस पहन के आया है। इवनिंग ड्रेस क्या होता है? इवनिंग ड्रेस होता है पार्टी ड्रेस, है ना, जिसमें हम प्रॉपर कोट टाई वगैरह सब लगा के जाते हैं, तो वो ड्रेस पहन के वो आया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 आपसे पूछ रहा है Lomov comes to Chubukov's house, क्यों आया था उसके हाउस पे, है ना। ये थोड़ा सा अवॉइड करना है, यहाँ पर ओ होना चाहिए था, है ना, एरर। तो वही क्यों आया था? To propose to his daughter, है ना, उसकी डॉटर को प्रपोज करने आया था मैरिज के लिए। वो चाहता था कि चुबुको की जो डॉटर है नतालिया, उनसे उनकी क्या हो जाए, मैरिज हो जाए। ओके ना, चुबुको इज, चुबुकोव जो है वो क्या है इस चैप्टर में? वो है लैंड ऑनर, जिनके पास अच्छी खासी ज़मीन है। क्वेश्चन नंबर 5 आपसे पूछ रहा है Chubukov ordered Lomov to shut up और he would shoot him like. देखो उसने उसको, देखो इन दोनों के बीच में काफ़ी लड़ाई बड़ाई हुई, पहले लैंड को लेके होती है, फिर जो फैमिली को लेके डिस्प्यूट हो जाता है, फिर उसके बाद में कुछ डॉग्स को लेके हो जाता है, किसका डॉग अच्छा है, ये सब। तो इन लोगों के बीच में पूरे चैप्टर में कोई ना कोई आर्ग्यूमेंट होता रहा है। तो चुबुको उसको बोलता है कि तुम चुप हो जाओ, आप मत कुछ बोलो वरना मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। शूट मतलब गोली मार दूंगा, और किसके जैसे मार दूंगा? पैट्रिज के जैसे। अब पैट्रिज क्या होता है? एक तरह की बर्ड होती है ना, एक पक्षी का नाम है। So Chubukov comments that Lomov have had in their family. जब वो लड़ रहे होते हैं, आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं फैमिली के ऊपर, तो चुबुको क्या बोलता है कि जो लोमोव की जो फैमिली है वो उसकी फैमिली में क्या है, लुनेसी है। मतलब लुनेसी मतलब सब लोग क्या है, पागल है, है ना, पागलों जैसी हरकतें करते हैं। तो ये कौन बोलता है? चुबुको बोलता है। और किसकी फैमिली के लिए बोलता है? लोमोव की फैमिली के लिए वो बोलता है। क्वेश्चन नंबर 7 आपसे पूछ रहा है Lomov went to his neighbour Chubukov's house, क्यों गया था? देखिए अभी हमने डिस्कस किया, तो to give a marriage proposal, marriage proposal रखने के लिए गया था वो उसके घर पर।
Let's see this question number 8. Uh, Chubukov is delighted with the proposal for the following reason. क्यों वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाता है? डिलाइटेड मतलब हैप्पी हो जाता है PROPOSAL को सुनकर। क्या रीज़न था उसके पास में? तो उसके पास में तो एक ही रीज़न था, है ना, क्योंकि वो अपनी बेटी को, अ, मैरिड देखना चाहता था। Chubukov would like to see his daughter married. वो चाहता था कि उसकी बेटी की जल्दी से जल्द शादी हो जाए और लोमो उसके लिए एक अच्छा PROPOSAL था, सो इसलिए वो ये सुनकर हैप्पी हो जाता है। स्क्वीज पेरेंट्स वर, अब देखो जो स्क्वीज़र है, स्क्वीज़र यहाँ पर आर कर लेना, स्क्वीज़र का, अ, जो पेरेंट थे उनका नेम आपको बताना है। आपको पता है ना स्क्वीज़र एक डॉग था यहाँ पर, उसके पेरेंट का नाम क्या था ये हमको बताना है। तो उसके पेरेंट का नाम क्या था? हार्नेस एंड चीसल, ये उनके पेरेंट का नेम था, याद रखिएगा बिल्कुल, है ना। Now question number 10 is asking, according to Lomov, what amount would be good enough for buying a squeezer? Squeezer को buy करने के लिए उसके हिसाब से कितने रुपए sufficient होंगे? तो वो क्या बोलता है कि कितने रुपए होंगे कि 25 रूबल इज सफिशिएंट. क्या बोलता है कि just 25, uh, ruble would be handsome price to pay for him. ये वो उसको बोलता है कि इतना अमाउंट सफिशिएंट है देने के लिए। Now question number 11 is asking to you, who is Gas in the story? Gas कौन है इस कहानी में? तो इस कहानी में गैस कौन था? एक डॉग था। ओके, सो यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ 11 क्वेश्चंस लेके आई थी। इस चैप्टर को थोड़ा डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि बहुत सारे इवेंट्स इसके अंदर हुए हैं एक के बाद एक। सो, कुछ टाइनी डिटेल्स आपको याद रखनी पड़ेंगी इन 11 प्रश्नों के अलावा। सो, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप चैप्टर एक बार पढ़ के जाएँ अच्छे से। बहुत ही अच्छा चैप्टर था, बहुत ही फना, फनी चैप्टर भी था। जैसे कि यहाँ पर लोगों को एक प्रॉब्लम होती है पाल्पिटेशन की, जिसके अंदर उसको, अ, सडनली, अ, अ, कुछ स्ट्रोक्स आने लग जाते हैं, वो पसीने आने लग जाते हैं और वो बेहोश भी हो जाता है, लड़ते लड़ते भी ऐसा उसके साथ में हो जाता है। तो अच्छे से इसकी समरी आप पढ़ के जाइएगा। So thank you so much for being with me on this 10 minutes challenge. और आई होप आपने सारे वीडियोस अच्छे से देखे होंगे। अगर नहीं देखे हों तो आप मेरे चैनल पर जाकर उनको देख सकते हैं, अभी भी आपके लिए अवेलेबल है। And at last I just want to give you a big thank and I just want to give you good luck also for your upcoming exams. हमारे साथ नेक्स्ट वीडियोस जो आने वाले हैं वो हैं एक्सट्रैक्ट्स। इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी हम एक्सट्रैक्ट्स लेकर आएँगे, इवन नाइन्थ के लिए भी मैं लेकर आऊँगी, लेकिन पहले मैं चाहती हूँ क्लास टेंथ को अच्छे से हम कवर कर लें क्योंकि क्लास टेंथ का रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है M.P BOARD के लिए। अब वैसे तो रिजल्ट सारे ही इंपॉर्टेंट होते हैं, बट टेन एक टारगेटेड क्लास रहती है और क्लास टेंथ का रिजल्ट अच्छा ही निकलना चाहिए। सो गुड लक, प्रिपरेशन करते रहिए, आप लोगों की एग्जाम्स आने वाली हैं। So bye bye and take care. Share कर देना, सब्सक्राइब कर देना, लाइक भी कर देना। Bye bye.